नमस्कार and welcome to bihar civils, मैं हूं Alok Singh. तो देखिए, हाल ही में मैंने एक video बनाया था जिसमें हमने आपको बताया था कि ओमिक्रॉन का एंट्री हो चुकी है Bihar में। उसमें मैंने आपको ये भी बताया था कि Bihar में जल्द ही लॉकडाउन लगने वाला है और वो दिन आ गया। Partially Lockdown जो है वो Bihar में लग जाएगा आज रात से, यानी 6 जनवरी रात से ये Partial Lockdown लग जाने वाला है। The times of India का ये आर्टिकल आप देख पाओगे, night curfew returns in Bihar. तो देखिए, कोविड इन्फेक्शन बहुत ही तेज़ी से फैल रहा है और हालांकि Bihar नौवें पोजीशन पे है संक्रमण में या इन्फेक्शन में बोले, फर्स्ट पोजीशन पे आपको मिलेगा महाराष्ट्र, ठीक है। लेकिन फिर भी चिंता की इसलिए बात है क्योंकि पिछले 24 घंटे में Bihar में एक मैसिव हाइक देखा गया है। सोलह सौ उनसठ मामले, सोलह सौ उनसठ लोग पॉजिटिव पाए गए हैं। और Bihar में जो टोटल एक्टिव केस है वो अब कितना हो चुका है, तीन हज़ार छः सौ संतानवे लोग अभी Bihar में पॉजिटिव हो चुके हैं और ये सब नया मामला है। इतना ही नहीं, Bihar में कई डॉक्टर्स इन्फेक्टेड हैं, कई कई मिनिस्टर्स इन्फेक्टेड हैं। यहाँ पे आप देख पाओगे दोनों डेप्टी सीएम, पता होगा Bihar में दो डेप्टी सीएम हैं, एक का नाम है तार किशोर प्रसाद और दूसरी हैं रेणु देवी। दोनों कोरोना पॉजिटिव हैं, आप यहाँ पे देख पाओगे। और आधा दर्जन मंत्री भी संक्रमित हो चुके हैं। मतलब स्थिति आप समझ सकते हो। इतनी तेज़ी से हाइक देखकर मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने जनता दरबार जो लगाते थे उसको पोस्टपोन कर दिया है। उन्होंने शुरू किया था समाज सुधार अभियान, 22 दिसंबर से इनका ये समाज सुधार अभियान शुरू हुआ था और ये बंद होना था 15 जनवरी तक ये चलना था, लेकिन ये 6 जनवरी को ही, यानी 5 जनवरी को ही कहिए, वो ख़त्म हो चुका है। और इसमें करीबन ये 12 ज़िलों को यात्रा करते, ठीक है, उस उन सबको पोस्टपोन्ड कर दिया जा चुका है। हम और भी चीज़ें आपको बताएंगे कि कौन सी चीज़ें पोस्टपोन कर दी गई है, कौन सी बंद कर दी गई है और कौन सी खोली गई। देखिए, तीसरा वेव बिल्कुल शुरुआत हो चुका है, जिसकी कही जा रही थी कि थर्ड वेव भी आने वाला है, उसकी शुरुआत बिल्कुल हो चुकी है। क्योंकि अगर दूसरे राज्यों की बात करें, दिल्ली की बात करें जो हमारा कैपिटल है, वहाँ पर करीबन दस हज़ार से भी ज़्यादा केसेस मिल रहे हैं। तो ये काफ़ी एक बड़ा हाइक है। और यहाँ पे देख सकते हो, अगर Bihar में बात करें तो 10 दिनों में 100 गुना से ज़्यादा हुए संक्रमित। आप यहाँ से मामला समझ सकते हो, स्थिति समझ सकते हो कि आखिर ये Partial Lockdown का कितना इम्पोर्टेंस है।
अब इस Partial Lockdown में कौन-कौन सी चीज़ें बंद रहेंगी? सभी पार्क्स बिल्कुल बंद रहेंगे, जिम्स बंद रहेंगे, स्विमिंग पूल्स, मॉल्स वगैरह बंद रहेंगे बिल्कुल। स्कूल जो क्लासेस आठ तक के जो बच्चे हैं उनका स्कूल अभी बंद था, वो अभी खुलेगा अभी नहीं जब तक कि नेक्स्ट ऑर्डर नहीं आ जाता है। लेकिन नाइन्थ, नाइन्थ, टेंथ, इलेवेंथ ये सब का क्लास अभी चलेगा, वो भी फिफ्टी परसेंट स्ट्रेंथ के साथ। जो फिजिकल क्लासेस होते हैं कोचिंग सेंटर्स में वो अभी बिल्कुल नहीं होंगे, कोई कोचिंग सेंटर्स ओपन नहीं होंगे। Visitors have been banned from entering the premises of government and private officers. अब जो प्राइवेट ऑफिस हैं या फिर गवर्नमेंट ऑफिस हैं जिनको अभी जाना होता था उन लोगों को लिए भी अब बैन कर दिया गया है, वो लोग भी अभी नहीं जा सकते हैं। सभी रिलीजियस प्लेसेस को बिल्कुल बंद कर दिया गया है, जितने भी मंदिर वगैरह हैं ये सबको बंद कर दिया गया है फ़िलहाल। तो क्या-क्या चीज़ें जिसमें रिलैक्सेशन मिला है, तो नौवीं से बारहवीं तक के जो क्लासेस होंगे वो ऑपरेट किए जाएंगे पचास परसेंट अटेंडेंस के साथ, और गवर्नमेंट ऑफिस जो भी होंगे वो या प्राइवेट ऑफिसेस वो पचास परसेंट एक अटेंडेंस के साथ वहाँ पे लिमिट किया गया है। होटल्स रेस्टोरेंट भी पचास परसेंट कैपेसिटी में ही चलेंगे, मतलब अगर वो, अगर वहाँ पे सौ लोगों को बैठने की जगह है रेस्टोरेंट में, होटल्स में, तो आपको पचास लोग ही बैठाने होंगे, ठीक है। Only fifty people have been permitted at wedding and twenty at funerals. तो श्रद्धांजलि में आपको प-, बीस लोग रहेंगे और पचास लोगों को, अ, शादी में इनवाइट कर सकते हैं। All shops have been directed to close by eight P M, क्योंकि Night curfew लगाई गई है, आठ बजे तक आपको रात के आठ बजे तक दुकानें खुली रहेंगी, उससे ऊपर में दुकानें नहीं खुलेंगी। लेकिन Night curfew जो होगा वो रात दस बजे से सुबह पाँच बजे तक ये कंटिन्यू रहेगा। सभी social, religious, cultural functions have been capped at fifty percent capacity with upper limit of fifty persons. तो यहाँ पे भी फिफ्टी परसेंट कर दिया गया है, जो भी सोशल, रिलीजियस, कल्चरल जो भी फंक्शंस हो रहे हैं उसमें पचास परसेंट के स्ट्रेंथ के साथ उसको कर सकते हैं। यात्रियों के लिए मास्क बिल्कुल अनिवार्य रहेगा, सभी के लिए सौ फीसद इस्तेमाल करने की अनुमति दी गई है। बैंकिंग, बीमा, एटीएम संचालन, वित्तीय कंपनियों के ये सब जो है उन सबको छूट रहेगा, ये लोग बिल्कुल ऑपरेट करेंगे। आठ बजे के बाद भी ये ऑपरेट कर सकते हैं, जैसे बैंकिंग, बीमा, औद्योगिक एवं विनि-, विनिर्माण कार्य संबंधित प्रतिष्ठान, सभी प्रकार के ई कॉमर्स से जुड़ी गतिविधियाँ, ये सब आठ बजे के बाद भी हो सकती है।
अगर यात्रा टिकट है तो 10 बजे के बाद भी नाइट कर्फ्यू में भी आप जो भी माल वाहक हैं उनके वाहन जो है, उनकी गाड़ियां जो हैं वो जाने की अनुमति दे दी जाएगी। अंतर्राज्यीय मार्गों एवं अन्य राज्यों से आने वाले जो निजी वाहनों को भी रोका नहीं जाएगा। इसके अलावा कर्तव्य पथ पर जा रही सरकारी स्वास्थ्य व मीडिया समेत अन्य आवश्यक अनुमान्य सेवाओं के निजी वाहनों को भी छूट रहेगी। तो आप अब समझ गए होंगे कि क्यों Partial Lockdown मैं इसको कह रहा हूँ, क्योंकि नाइट कर्फ्यू भी यहाँ पे अप्लाइड है और दिन में भी बहुत सी चीज़ें 50% स्ट्रेंथ के साथ ही उसको करने की परमिशन दी गई है। ये सब कुछ आपको 6 जनवरी से 20 जनवरी तक लागू रहेगा। उसके बाद इसको और बढ़ाया जाता है, क्या किया जाता है वो आगे की नोटिस जब आएगी Bihar सरकार की तब मालूम चलेगा। तो ओमिक्रॉन जो है वो कोरोना वायरस का ही एक न्यू वेरिएंट है। इसके पहले आपको सबसे जो डेंजरस वेरिएंट था वो था डेल्टा वेरिएंट, ठीक है, जो आपको पिछले साल मिला मिला था, वो जो जिसमें बहुत तबाही मच गई थी, ऑक्सीजन की बहुत भारी मात्रा में कमी हो गई थी, वो था डेल्टा वेरिएंट। तो बिल्कुल सेफ रहिए, सुरक्षित रहिए और ऑब्वियसली जो कोरोना का गाइडलाइंस था उसको पालन कीजिए, आप भी सेफ रहिएगा और घर पे बैठ के ज़रूर पढ़ाई कीजिए अपने आने वाले एग्ज़ाम के। एंड मोस्ट प्रोबेबली अब BPSC का एग्ज़ाम भी काफ़ी आगे चला जाएगा। Thank you for watching Bihar civil. See you in the next video. जय हिंद।